नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे दुबई। जी हाँ साथियों, दुबई क्राइम रिपोर्ट। ये रिपोर्ट इसलिए आपको बतानी ज़रूरी है कि भाई ये गलत काम करने वाले कौन हैं? आप ही लोग, आपके पड़ोसी, आपके साथ वाले या आप भी हो सकते हो। जी हाँ, डिटेल से बात करेंगे। ये आपको जानना भी बहुत ज़रूरी है। कहीं ना कहीं वो है ना, मुर्गी से महंगा मसाला पड़ जा पड़ सकता है। गलती तो आप छोटी सी करते हो, एग्जाम्पल के तौर पे सिगरेट पिया, डाल दिया, कोई आपने आपको किसी ने देख लिया, कैमरे में कैद हो गए, आपकी शिकायत हो गई, आपकी जॉब जा सकती है। एक छोटी सी गलती की वजह से भारी जुर्माना चुकाना पड़ सकता है, या फिर ऐसा कोई सिस्टम बन जाए उस दौरान कि आपको इंडिया छोड़, दुबई छोड़ के भी जाना पड़ सकता है, क्योंकि ऐसे वाक्य हुए हैं। लगभग 1100 के करीब यहाँ पे जांच की गई है। जांचों में ये बातें साफ निकल के आई हैं कि गलत काम कर रहे हैं वर्कर लोग हैं या कोई भी हैं। ये गलत काम कहाँ होते हैं मैं बता दूँ, आपने देखे होंगे दुबई में बस स्टैंड होते हैं, बस स्टैंड एसी, कितनी अच्छी बात है यार, कहाँ नसीबों में मिलते हैं कि छोटे छोटे एसी, बड़े वाली मेन बस स्टैंड की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, वहाँ तो कैमरे फिट हैं, वहाँ तो आप चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, लेकिन छोटे छोटे होते जिनको बोलते हैं एसी बस सोल्टर, सोल्टर होते हैं। जैसे आप रोड पे हैं, छोटे छोटे डब्बे टाइप के जिसमें चार पाँच छः आदमी बैठ सकते हैं, एसी की एसी लगे होते हैं। वहाँ पे क्या होता है डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले भाई पेज को फॉलो कर लें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो मैं बता देना चाहूँगा साथियों, सरकार की तरफ से एक आरटीए, वहाँ आपको पता है हर जगह आरटीए, ये एक सार्वजनिक कंपनी है, गवर्नमेंट की एक मान सकते हैं इस कंपनी है, ये ही पूरे परिवहन विभाग को संभालती है। परिवहन विभाग है, आपको सबको पता है, टैक्सी इसकी, बस इसकी, गाड़ियाँ सब कुछ इसका इसका ये मान के चल सकते हैं, ठीक है। तो उन ये जिम्मा भी उन्हीं के थ्रू दिया गया है, बस स्टैंड को संभालना वगैरह वगैरह। तो उन्होंने एक निरीक्षण किया, आरटीए ने दुबई पुलिस नगर पालिका, शहरी क्षेत्र में नगर पालिका आती है जो इंडिया में भी होता है, सब जगह होती है, उनके साथ मिलकर एक निरीक्षण किया। लगभग एक हज़ार सत्तासी निरीक्षण किए गए। जी हाँ साथियों, एक हज़ार यानी ग्यारह सौ निरीक्षण किए, अलग अलग जगह गए, अलग अलग सिस्टम को देखा, लोगों भी को लोगों को पकड़ा, मुकदमे भी लगाए, जुर्माना भी लगाया। जी हाँ, अब हुआ क्या मैं बता दूं, लोग मैंने खुद ने देखा यार, हम जैसे पैदल चल रहे हैं, आगे वहाँ एसी सोल्टर बस स्टैंड है, आपको देखा होगा रोड के ऊपर छोटे छोटे एसी बस स्टैंड लगे होते हैं, उसमें एसी होती है, पाँच छः सीट होते हैं। वर्कर लोग, ये कौन, मेरी जहाँ तक सोच है यार, ये लोग कुछ हद तक या कम पढ़े लिखे या जो कानून नहीं जानते या फिर जानबूझ के करना चाहते हैं। वो लोग जैसे जा रहे हैं रास्ते में, वो उनको बस में नहीं चढ़ना है। लगभग को मैंने देखा वो बस में नहीं चढ़ते, वो सिर्फ आराम करने के लिए उसमें जाते हैं। हाथ में किसी के हाथ में पिज़्ज़ा होता है, बर्गर होता है, सिगरेट होती है, पीड़िया, पान मसाला, ये चीज़ वो बैठे आराम से खाते रहते हैं। उसमें क्या है कि कैमरे नहीं होते। मेन बात यह कि उसमें कैमरे लगे नहीं है। तो वो फिर मैंने खुद ने देखा है कि लोग, वो मैं पैदल चल रहा था, उसमें देखा, उसमें मतलब खाने का पैकेट आधा खाया हुआ ऊपर पड़ा था, आधा नीचे पड़ा था, एक पानी की बोतल पड़ी थी वहाँ पे, यानी कचरा, जिसको बोल सकते हैं कचरा। आपको पता है यार दुबई जैसी जगह पे कचरे की कोई जगह है दुबई में?
मुझे नहीं लगता दुबई में कचरे की जगह है। लोग ऐसी सिगरेट, पुड़िया, पान ये खा खू के उधर ही डाल देते हैं। उन 1100 के करीब ये निरीक्षण निकल के आया कि लोग गंदगी फैलाते हैं, और फैलाने वाले कौन है भाई? अब ऐसी सोल्टर है, वो जो स्टैंड है उसके अंदर कैमरे नहीं है, बाहर तो कैमरे हैं ना। अगर पुलिस चाहे कि हमें इनको पकड़ना है तो टाइम टेबल के हिसाब से पकड़ भी सकते हैं। काफ़ी लोगों को पुलिस ने पकड़ा भी है, उनको पकड़ने के बाद क्या है, उनके बहुत सारे लोग तो इलीगल निकल गए, उनमें डॉक्यूमेंट भी उनके पास नहीं थे। जी हाँ, डॉक्यूमेंट नहीं होना या फिर गलत गतिविधि करना, गंदगी करना, उनको फिर पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस के हवाले करने का क्या मतलब है जी? जुर्माना, सजा। कुछ पे तो पुलिस मुकदमे भी लगा देगी, तो फिर मुकदमा लगने का मतलब है कि आपको अपने देश जाना पड़ेगा, चाहे आप किसी भी देश के हो। तो भाई ऐसे काम न करें, जो करता है उसको टोकने की जिम्मेदारी आपकी है। क्योंकि सपोज करें कि पुलिस ऐसा अभियान चलाती है, सौ इंडियन पकड़े गए, सौ पाकिस्तानी पकड़े गए, तो कौन बदनाम होगा यार? उनसे ज़्यादा तो आप हो जाओगे बदनाम। कौन थे इंडियन वर्कर, कौन थे पाकिस्तानी? तो आपकी जिम्मेदारी बनती है, जो गलत करता है आप उसको टोक सकते हो, क्योंकि वो गलत कर रहा है, आपके सामने हेकड़ी नहीं कर सकता। ये बात हमेशा ध्यान रखें। और आप अगर आप वहाँ पे बैठे हो और कोई आपके सामने गंदगी कर रहा है तो क्या कर रहे हो आप? गारंटेड बात है, आप एक बार ट्राई करके देखिए उसको टोक के, वो वो नीची को गर्दन कर लेगा, क्योंकि उसको पता है गलत है, और गलत इंसान को झुकना पड़ता है, चाहे वो कितना ही बड़ा महाबली क्यों ना हो। तो इन चीज़ों से आप भी सीख लें, ध्यान रखें, दूसरों को भी थोड़ा सचेत करें, ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए। सुविधाएं भंग होती हैं, गंदगी होती है, और दुबई भाई इन मामलों में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने वाला। इनके धक्के लग जाओगे उस दिन आपका इलाज कर देगी फिर। इस चीज़ों को आप ध्यान रख सकते हैं। बस जानकारी अच्छी लगी, वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।